दोस्तों, आज एक और तकनीकी जुगाड़ हम इस video के अंदर करने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, आज हम देखेंगे कि आप अपने पुराने computer monitor, जैसे कि मैं यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ एचपी का, वैसा ये लेटेस्ट monitor है, लेकिन अगर आपके पास कोई पुराना monitor भी है तब भी आप इस ट्रिक को यूज़ कर पाएंगे। उस monitor पर आप anycast dongle को कनेक्ट करके अपने पुराने monitor को एक सिंपल monitor के बजाय उसको स्मार्ट monitor कैसे बना सकते हैं। तो दोस्तों video बड़ा इंटरेस्टिंग होगा, तो इस video को बिना स्किप के पूरा जरूर देखेगा। चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा। तो ज़्यादा देरी ना करते हैं दोस्तों, जल्दी से शुरू करते हैं इस video को। तो दोस्तों, अपने पुराने monitor को स्मार्ट बनाने के लिए आपको सबसे पहले तो चाहिए एक anycast dongle, जो कि आपको अमेज़न से मिल जाएगी। अगर आपको लिंक चाहिए डिस्क्रिप्शन में तो मैं उसको प्रोवाइड करवा दूंगा। साथ में आपको चाहिए एक HDMI to VGA converter. अगर आपका monitor direct HDMI port को सपोर्ट करता है तो आपको इसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन अगर आपके पास पुराना monitor है तो फिर आपको VGA to HDMI converter लेना पड़ेगा। और यहाँ पर मैं रिकमेंड करूँगा कि आप केवल वही कन्वर्टर लें जिसमें आपको 3.5 mm पोर्ट भी साथ में मिले, क्योंकि दोस्तों आप देखेंगे कि यहाँ पर ये जो हमारी anycast dongle है इसमें कहीं पर भी आपको स्पीकर लगाने के लिए पोर्ट नहीं मिलता है, तो हमें जो स्पीकर की साउंड है वो यहीं से लेनी पड़ेगी। और साथ में दोस्तों आपको चाहिए एक छोटा सा कन्वर्टर। जी हाँ दोस्तों, Female to Female converter भी आपको एक चाहिए, HDMI converter. तो अब जल्दी से हम इस सबको यहाँ पे कनेक्ट कर लेते हैं। तो सबसे पहले तो जो मेरी VGA cable है उसके साथ मैं अपने इस कन्वर्टर को कनेक्ट करूँगा। तो यहाँ पर दोस्तों मेरा ये कन्वर्टर कनेक्ट हो चुका है। अब मैं क्या करूँगा, इस कन्वर्टर का जो दूसरा सिरा है उसमें ये जो हमारा Female to Female converter है उसको लगा दूंगा, और इसके दूसरे सिरे में मैं अपनी anycast dongle को कनेक्ट कर दूंगा। तो यहाँ पर मैं इसको कनेक्ट अभी कर देता हूँ। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर हमारे जो कनेक्शन है वो लगभग हो चुके हैं। अब जो anycast dongle के साथ आपको केबल मिलती है जिसमें आपका जो एक सिरा वाईफाई का होता है और दूसरा सिरा आपका पावर का होता है, मैंने ऑलरेडी पावर प्लग में उसको लगा रखा है। तो यहाँ पर मैं उसको यहाँ पे कनेक्ट कर देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर जो हमारी anycast dongle है वो अब कनेक्ट हो चुकी है, और अभी आप अपने monitor की स्क्रीन पर देखेंगे तो आपको वहाँ पर डिस्प्ले नज़र आना शुरू हो जाएगा। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर जो anycast dongle का डिस्प्ले है होम पेज का वो हमारा आ चुका है, लेकिन यहाँ पर अभी हमारा एयरप्ले मोड ऑन है, मीराकास्ट मोड हमारा ऑफ है। तो मीराकास्ट मोड को ऑन करने के लिए हमें अपनी anycast dongle पर जाना पड़ेगा, क्योंकि जो हम अपने एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन के साथ प्ले करेंगे वो हमारा मीराकास्ट मोड पर ही प्ले होगा। अगर आप आईफोन का यूज़ कर रहे हैं या मैकबुक का यूज़ कर रहे हैं तो आप एयरप्ले मोड का यूज़ कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर मैं अभी फ़िलहाल एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन का ही यूज़ करने वाला हूँ, तो हमें मीराकास्ट मोड को ही ऑन करना पड़ेगा। तो मीराकास्ट मोड को ऑन करने के लिए हमें पहले अपनी anycast dongle पर आना पड़ेगा। अब देख सकते हैं यहाँ पर आपको एक बटन दिखाई दे रहा होगा, अगर आप इस बटन को दबाएंगे एक बार तो जो हमारा मीराकास्ट मोड है वो ऑन हो जाएगा और जो हमारा एयर प्ले मोड है वो ऑफ हो जाएगा। तो दोस्तों अभी आप देख सकते हैं जो हमारा मीराकास्ट मोड है वो ऑन हो चुका है। तो अब हम चलेंगे अपने एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन पे और स्क्रीन को मिरर करके देखेंगे। तो सबसे पहले हम ऊपर से कंट्रोल पैनल पे जाएंगे और यहाँ पर हमें मिलता है ऑप्शन कास्ट का, तो हम यहाँ से कास्ट पे क्लिक करेंगे और उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर हमें anycast का यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है, तो हम इसको यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे। तो अभी कुछ ही सेकंड में जो हमारी anycast dongle है वो हमारे मोबाइल फ़ोन के साथ कनेक्ट हो जाएगी और हमारा जो Monitor है वो एक स्मार्ट Monitor बन जाएगा। तो आप देख सकते हैं दोस्तों जो मेरे मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन है वो मेरे Monitor के साथ अब कनेक्ट हो चुकी है। यहाँ पर हमारे मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन मिररिंग हो चुकी है। अब जैसे मैं अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन को यूज़ करूँगा वैसे ही आपको सेम मेरे Monitor की स्क्रीन पर दिखाई देगा। अब आप अपने मोबाइल फ़ोन से कुछ भी प्ले करेंगे वो आपको अपने Monitor की स्क्रीन के ऊपर दिखाई देगा। जैसे कि मैं ये एक जेपीजी इमेज यहाँ पे ओपन करता हूँ और अगर मैं इसको लैंडस्केप मोड में करूँगा तो वहाँ पर आप देख सकते हैं फुल स्क्रीन में आ गया। अगर मैं इसको थोड़ा जूम करूँगा तो जो हमारी फ़ोटो है वो हमारी स्क्रीन के ऊपर भी जूम होकर आ जाएगी। ऐसे ही मैं अगर यहाँ से कोई वीडियो प्ले करूँगा, जैसे कि मेरा एक वीडियो है, पर अभी आप देख सकते हैं कि हमारी साउंड नहीं आ रही। तो साउंड आने के लिए हम क्या करेंगे, जो हमारा स्पीकर है इसके जो केबल है इसको हमें इस 3.5 mm पोर्ट में कनेक्ट करना होगा। तो यहाँ पर ये हमारा 3.5 mm वाला पोर्ट है, तो मैं इसको क्या करता हूँ यहाँ पे कनेक्ट कर देता हूँ। तो अभी जो हमारा स्पीकर है वो इस anycast dongle के साथ कनेक्ट हो चुका है। तो अब अगर मैं यहाँ से अपने मोबाइल फ़ोन को प्ले करूँगा किसी भी वीडियो को, तो वो आपको अब साउंड के साथ सुनाई देगी।
अगर आप भी अपनी वेबसाइट के लिए, अपने यूट्यूब चैनल के लिए, अपने किसी भी अकाउंट के लिए, अपने बिजनेस के लिए क्यूआर कोड को जनरेट करना चाहते हैं तो ये आप बड़ी ही आसानी से कर सकते हैं।
ये देखिए दोस्तों, तो ये मेरे ही दूसरे चैनल ऑफिस गुरुजी का एक वीडियो है। तो अभी तो आप देख सकते हैं कि हमें साउंड के साथ यहाँ पर वीडियो प्ले हो चुकी है।
अगर आपके डेस्कटॉप में एम एस वर्ड या फिर एम एस एक्सेल या फिर एम एस पावर पॉइंट इंस्टॉल्ड है।
तो इस तरह दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर हमने एक नॉर्मल Monitor को एक स्मार्ट Monitor बना दिया है, वो भी सिर्फ एक anycast dongle की हेल्प से। तो होपफुली आपको दोस्तों इस तकनीकी जुगाड़ में भी दी गई जानकारी पसंद आएगी। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसको लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।